नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल जोतिश ग्रंथ गंगा में। प्रार्थना इस प्रकार से है आज मंगलवार है महावीर का वार है ये एक सच्चा दर्बार है सच्चे मन से जो कोई ध्यावे उसका वेरापार है। अगेर रखा है गरीबी दरिदरता आपके पीछे पड़ी हुई है तो अब आपको घबराने की जरूरत नहीं है। क्योंकि आपको हम एक ऐसा असरदार उपाय बताने जा रहे हैं जिसको अगर आप अपना लेते हैं तो निश्चित रूप से आपके जीवन काल में सकारात्मक उर्जा आ जाएगी। आपके जीवन काल में जो भी कार्य आप करेंगे उसमें आपको सफलता मिलना शुरू हो जाएगी। रोजमर्रा की जिंदगी में इस्तिमाल होने वाली चीजे भी आप बड़ी मुश्किल से खरीद पाते हैं। आपको देख लेते हैं या ऐसी नजरों से आपको देख लेते हैं कि आपको एक बुरी नजर लग जाती है। काला जादू आपके पीछे पड़ जाता है तो आप जो उपाय हम आपको बताने जा रहे हैं काले धागे का या उपाय कर आप कर लेते हैं। दोस्तों आपके लाखों शत्रूओं एक तरफ खड़े हो वो आपका कुछ भी नहीं बिगार पाएंगे। वो आपके सामने घुटने टेक देंगे। आपके जीवन काल में अगर धन आना बंध हो गया था, धन का आगमन बहुत तेज हो जाएगा, इतना धन आएगा जिसका आपको अंदाजा भी नहीं है। सिर्फ सही तरीके की साधना से कर लिया, तो कितना ही बड़ा रोग हो वो चुटकियों में खत्म हो जाएगा। आप ये उपाय करके देख लीजिये, अगर नहीं ठीक होता है, तो आप आकर हमारे चैनल को अंसब्सक्राइब कर दीजियेगा, क्योंकि दोस्तों ये जीतने भी आपको उपाय बताय जा रही हैं। को बताने जा रही हैं, पहले आपके पास धन आ रहा था, फिर धन आना बंध हो गया था। इसके कई कारण हो सकते हैं। जैसे या तो आपके घर पर नकारात्मक शक्तिया हैं, या तो आपके घर पर रोज लड़ाई, जगड़ा, कलश होता है, आपके घर का वातावर्ण अच्छा नहीं है, या आपके घर में कुछ ऐसी चीजे हैं, जिसके वजह से आपके घर को दोश लगा हुआ है। तो दोस्तों काले धागे के उपाय से आप इन तरीके की दिक्कतों से छुट्टी पा सकते हैं। आपको काले धागे का उपाय करके आप अपनी मनोकामना पूर्ती भी करवा सकते हैं। मतलब आपकी कोई भी मनोकामना है। संतान प्राप्ती, नौकरी प्राप्ती, व्यापार को दोडाने के लिए नौकरी में प्रमोशन पाने के लिए या कोई भी आपकी मनोकामना A to Z कोई भी मनोकामना है, वह जरूर पूरी होगी, लेकिन आपको काले धागे का सही तरीके से प्रयोग करना होगा. वह उपाय करने होंगे जो आपको हम बताने जा रहे हैं इसलिए अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है पहले तो आप वीडियो लाइक कर दीजिये ताकि दोस्तों हमको भी थोड़ा प्रोचसाहन मिल सके आप लोगों तक अच्छे अच्छे वीडियो लाने के लिए और इस वीडियो को लास्ट तक अंट तक देखेगा इसलिए कोई कौपी ले लीजिए पैन ले लीजिए जितनी भी क्रियाये आपको बताई जाएंगी इनको कहीं लिख लीजिये क्योंकि दोस्तों हिंदू प्राणों में एक बात कही गई है आप अगर तांत्रिक के पास जाएंगे, किसी शास्त्री के पास जाएंगे, किसी एस्ट्रॉलजर के पास जाएंगे और उससे कहेंगे कि हमारे लिए पूजा कर दो तो वो पूजा आपके लिए कर देगा लेकिन आपको उसका जो फल मिलेगा वो थोड़ा रुक-रुक के मिलेगा और समय के बाद मिलेगा लेकिन अगर आप किसी पूजा को किसी साधना को सिध्ध कर देते हैं और विशेश दिन पर सिध्ध कर देते हैं तो निश्चित रूप से आपको उसका फल मिल जाएगा दोस्तों मंगलवार का दिन होता है इसको चमतकारी दिन कहा गया है यहां हनुमान जी महाराज का दिन होता है हनुमान जी महाराज कल्यूग के एक मात्र ऐसे जीवित देवता है जिनके सामने अगर कोई भी उपाय किया जाए तो वो तुरंत ही उस उपाय का हमें परिणाम दे देते हैं और काले धागे का उपाय एक ऐसा उपाय है जो कभी खाली जाता ही नहीं है समझिएगा इस बात को हम क्या बोल रहे हैं काले धागे का उपाय खाली जाही नहीं सकता है बस आपको इसको सही तरीके से करना वो करना कैसे वो हम आपको बता नहीं रहा है इसलिए बहुत ध्यान से सुनेगा जितनी भी जानकारी आपको दी जा रही है और अभी तक आपने वीडियो लाइक नहीं किया है दोस्तों तो वीडियो को लाइक कर दीजिये तो काले धागे को आप चाहे रेश्मी वाला लिया ये शायद वाला ये दोनों से चल जाएगा काम आपका आप सबसे पहले जो उपाय हम आपको बताने जा रही है वो है मनोकामना पूर्ती के लिए मनोकामना पूर्ती का मतलब है इसमें आपकी हर चीज आजाती है नौकरी प्राप्ती, संतान प्राप्ती, नौकरी में प्रमोशन, व्यापार को दोडाने के लिए घर में सब कुछ ठीक हो जाए घर का वातावर्ण सही हो जाए तो ये मनोकामना पूर्ती के लिए हम आपको बताने जा रहे हैं आपको सिर्फ ये करना है, मंगलवार के दिन आपको किसी भी हनुमान जी के मंदिर जाना है देखिए हनुमान जी के मंदिर आपको जाना पड़ेगा और काला धागा लेकर के जाए आपको काला धागा ले करके हनुमान जी की किसी भी मंदिर चले जाना है, आप हनुमान मंदिर जाते हैं, आपको हनुमान जी, के सामने हाथ जोड़ना है उनके दाएं चरण बहुत ध्यान दीजिये गादाएं, उनका जो पाव है, उसमें आपको काले धागे को छुवाना है छुवाने के बाद जो उसमें सिंदूर लगाना है, फिर उसकी एक गांठ बांध देनी है फिर अपनी एक मनोकामना बोलनी है इस प्रकार से आपको साथ गांठे लगाने और साथ मनोकामना बोल सकते हैं अब आपने यह कर लिया, जब साथ गांठ लगा लीजिये, तो मन ही मन आपको ग्यारा बार हनुमान 40 का पाठ करना होगा लेकिन दिक्कत ये है बहुत से लोगों को हनुमान 40 आता नहीं तो आप लोग क्या करेंगे तो आपको बता दे आप लोगों को ओम हनुमते नमह का जाब करना है एक हजार एक बार ये साथ गांठे लगाने के बाद आपको एक हजार एक बार या तो ओम हनुमते नमह का जाप करना है या ग्यारह बार आपको हनुमान चालिसा का पाठ कर लेना है फिर आपको ये करना है कि ये जो आपने काले धागे में साथ गांठे लगाई है हनुमान जी के दाए चरण से सिंदूर लगा-लगा के इसको घर पर लाइए किसी लाल कपड़े में बांध करके मौलिक धागे से पैक करके दीजिए और अपने कमरे में रख दीजिए आप जीस भी कमरे में बैठते हैं वहाँ पर इसको रख दीजिए बस इतना कर दीजिए यकीनन दोस्तों जो भी आपकी मनोकामना होगी वो हनुमान जी के आशिरवाद से पूरी हो जाएगी लेकिन याद रखिएगा दोस्तों मनोकामना पूर्ती के लिए जो उपाय किया जाता है इसमें फिर आपको तामसिक भोजन छोड़ देना पड़ता है मतलब जब तक आपकी मनोकामना पूरी ना हो जाए तब तक आप तामसिक भोजन नहीं कर सकते हैं तामसिक का मतलब है नौन वेज मदिरा, गुटका, पान मसाला तभी इस उपाय को कीजिएगा जब आप तामसिक भोजन छोड़ सकते हैं क्योंकि आपने यहाँ मनोकामना पूर्ती का उपाय कर लिया और इसके बाद अगर आपने तानसिक भोजन कर लिया तो आपको हनुमा जी का क्रोध जेलना पड़ेगा। आपके घर में रोल लड़ाई, जगड़ा जो होता है वो बंध हो जाएगा। आपके रखके मौली धागे से बांध दीजिए, घर पे वापस आएए, इसी लाल कपड़े को आपको बांध देना है। अपने घर के मुख्यदवार पर यकीन मानिये दोस्तों सिर्फ एक मंगलवार अगर यह प्रक्रिया साधना कर लेते हैं, तो आपके घर से नकारात्मक शक्तिया चली जाती है। किसी ने अगर आपके कार्य पर काला जादू, काला मंत्रह, काली विद्या कुछ इस तरीके का कराया था, वो हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो जाता है। दो उपाय हम बता चुके हैं, तीसरा उपाय जो हमको आपको बताने जा रहे हैं। ये एक ऐसा उपाय है, जीसको अगर आप लोग कर लेते हैं, तो दोस्तों यकीनन यकीनन दोस्तों आपकी नौकरी लग जाएगी। आप मान के चलिए, आप नौकरी के लिए बहुत प्रयास कर चुके हैं। तूट चुके हैं नौकरी का प्रयास के चक्कर में, तो हम ये नहीं कह रहे हैं, कि आप नौकरी की तयारी नहीं कर रहे हैं, तो आपकी नौकरी लग जाएगी। तो ये उपाय बहुत आसान सा है, लेकिन इसके लिए जो साधना आपको करनी है, वो बहुत ही कठिन साधना है, तो करना ये आपको की आपके काला धागा लेना है. हनुमान जी के मंदिर जाना है हनुमान जी के मंदिर जाने के बाद आपको 21 बार हनुमान 40 का पाठ करना है ध्यान रखिएगा 21 बार हनुमान 40 का पाठ करना है आपको हनुमान 40 नहीं आता है तो 2001 बार ओम हनुमते नमह का जाब करना है आपको ये काला धागा धारन कर लेना है काला धागा हनुमान जी के दाएं चरण में छुआ करके आपको धारण कर लेना किसी पुजारी से बंधा लेंगे तो बहुत ही शुब है काले धागे को उदाहरण कर लीजिए निश्चित रूप से दोस्तों आपकी नौकरी जरूर लगेंगी लेकिन ध्यान दीजिएगा इसमें सबसे बड़ी बात ये है कि ये काला धागा धारण करने के बाद आप तामसिक भोजन नहीं खा सकते हैं तामसिक मतलब जैसे आप लोग जा नहीं रहे हैं शराब, मदिरा, नौन वेज नहीं खा सकते हैं और इस काले धागे को धारण करने के बाद आप नौकरी की तयारी में लग जाए जो भी बाधाएं आ रही थी आपके उपर वह बाधाएं खत्म हो जाएगी और दोस्तों ये जो उपाय हमने आपको बताया उपाय कई IAS, PCS बड़े बड़े अफसर कर चुके हैं दोस्तों ये जितनी भी आपको उपाय बताय जा रही हैं ये ऐसे वैसे उपाय नहीं है ये वास्तु शास्त्र से ढूंडे जाए उपाय बताया जा रहा है आपको इसलिए दोस्तों इस वीडियो को लास्ट तक अंत तक देखेगा और अभी तक आपने वीडियो लाइक नहीं किया है तो तुरंथ ही वीडियो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए अब आपको जो हम उपाय बताने जा रहे हैं वो उपाय से आपका राहु केतु बड़ा अच्छा हो जाएगा आप सुनिएगा जो आपको उपाय बताने जा रहे इससे पहले आपसे निवेदन था कि आपने वीडियो लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए तो करना क्या है? आपको काले धागे का एक बड़ा सा उपाय बताया गया है हमारे हिंदू प्राणों में कि अगर आपके राहो के तु अच्छे नहीं है तो आपको सिर्फ यह करना है कि ये काला धागा लेना है काला धागा लेने के बाद अपने घर की छत पर मंगलवार के दिन चले जाना है सुर्यास्ट के बाद एक पूर्व दिशा की तरफ आपको घी का दीपक जलाना है आपको हनुमान 47 बार पढ़ना है और काला धागा जो होगा उसको किसी काली पोटली में डाल दीजिए मौली धागे से बांध दीजिए और अपने घर की छत पर रख दीजिए अपने घर की छत पर रख कर कहीं बांध देंगे तो ठीक है वरना किसी भारी चीज से दबा दीजिए आखिर घर की छत पे ही आप ये उपाय क्यों करेंगे तो आपको बता दें कि किसी भी व्यक्ती का जो राहुकेतु होता है, वो उसके छट पर वास करता है ध्यान रखिएगा हर मंगलवार को अपने घर की छट को साफ कर दिया कीजियेगा क्योंकि राहुकेतु तभी आपके घर पर वास करने आएंगे जब छट साफ होती है तो अगर आप ये उपाय करते हैं तो निश्चित रूप से जो आपके राहु केतु हैं वो अच्छे हो जाएंगे और आपके जीवन काल से हर परेशानी चली जाएगी मंगलवार के दिन भूल कर भी ना करें ये गलती हनुमान जी को भूल कर भी दूज से बनी मिठाई का भोग नहीं लगाना चाहिए इससे बंजरबली रुष्ट हो जाते हैं हनुमान जी को बुंदी, बेसन के लड़ू का भोग लगाना चाहिए, ये भगवान को बहुत प्रिय है. मंगलवार के दिन मास और मंदिरा का सेवन नहीं करना चाहिए. तामसिक चीजों का सेवन करने से आपको अपने जीवन में परिशानियों का सामना करना पड़ सकता है. मंगलवार के दिन जो लोग बजरंगबली का वरत रखते हैं, उन्हें भूल कर भी नमक का सेवन नहीं करना चाहिए. मंगलवार के दिन ब्रहमचर्य के पालन करना चाहिए. ऐसा माना जाता है कि हनुमान जी ने अपने पूरे जीवन भर ब्रहमचर्य का ही पालन किया. मंगलवार के दिन शुक्र और शनी से जुड़ा कोई काम नहीं करना चाहिए. इस दिन वस्त्र भी हमें लाल या नारंगी रंग के पहनने चाहिए मंदलवार के दिन हमें नाखून नहीं काटने चाहिए नहीं बाल कटवाने चाहिए और नहीं दाढ़ी बनवानी चाहिए तो दोस्तों ये विडियो अगर आप लोगों ने अंत तक देखा है तो आप लोगों से निवेदन है कि विडियो लाइक किये बिना मत जाईएगा और कमेंट बॉक्स में जय हनुमान जी महाराज की लिख दीजिएगा